HELLO STUDENTS, कैसे हैं आप लोग? I hope all okay होंगे। और आज हम पढ़ने वाले हैं class 11th mathematics chapter number 1 sets exercise 1.5 का क्वेश्चन नंबर 6 एंड 7। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 6? चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 6 पढ़ते हैं। यू एक सेट है ऑल ट्रायंगल का। ओके, यू में क्या है? ऑल ट्रायंगल आ गए हैं आपके पास। अरे भाई क्या हुआ, इसमें आ गए हैं आपके पास ऑल ट्रायंगल्स। इसमें ऑल ट्रायंगल्स आपके पास आ गए। चलिए ठीक है, if A is the set of all triangle, मान लेते हैं ए एक सेट है जिसमें जो ट्रायंगल्स हैं उनके पास at least one angle different from 60 degree, कम से कम कोई एक एंगल जो है वो 60 डिग्री से डिफरेंट है। 60 डिग्री से डिफरेंट मतलब 60 डिग्री के अलावा जो एंगल्स है एटलीस्ट एक एंगल जो है 60 डिग्री से अलग है। ठीक है, अब पूछ रहा है व्हाट इज ए डैश, मतलब एक एंगल 60 डिग्री के अलावा है तो दूसरे तो हो सकते हैं वहां पे इक्वल 60 डिग्री के, मतलब कि कोई एक एंगल जो है 60 के अलावा, मान लो दो एंगल, क्या कह रहा है, at least one angle different from, और दो एंगल जो है मान लो 60 डिग्री 60 डिग्री आ गए। ये कंडीशन जो है ए की है। अब ए का कॉम्प्लीमेंट क्या होगा भाई? ए का कॉम्प्लीमेंट होगा जो इसमें नहीं है इसके अलावा, हम कह रहे हैं तीनों एंगल 60 आ सकते हैं भाई, इसमें कितने आ सकते हैं? तीनों एंगल 60 आ सकते हैं, मतलब all angles all triangles equilateral triangle. क्या कहा हमने? इक्विलेटरल ट्रायंगल। ये हो गया आपका 6 कंप्लीट, इतना ही है 6 में ना। आगे बढ़ते हैं हम सेवेंथ पे। क्या कह रहा है सेवेंथ? सेवेंथ में कह रहा है आपसे फर्स्ट केस देख लेते हैं भाई, ए यूनियन ए का कॉम्प्लीमेंट कितना होगा। अब देखो ए का जो कॉम्प्लीमेंट है वो होगा ए के अलावा, एक मिनट, ठीक है, ए तो यहां आ गया और ए के अलावा जो भी होगा वो उन दोनों को मिला के हम क्या कहेंगे भाई, एक तो ए और मान लो यहाँ बी है, भाई ए का कॉम्प्लीमेंट मतलब ए के अलावा जो भी दे रखा है, ए के अलावा मान लो बी है, क्या है यहाँ पे मान लो बी है, और इन दोनों को मिला के या इसके अलावा जो भी बच गया है बी या कुछ भी एक्स वाई जेड बच गया है आपके पास, ठीक है, तो उन दोनों को मिला के हम क्या कहेंगे, यू कहेंगे, यूनिवर्सल सेट। क्या कहेंगे? Universal set. अगर आपको अब भी समझ में नहीं आ रहा है तो आप ऐसे समझिए इसको वेन डायग्राम से और अच्छे समझ में आएगा आपको। ए, ए का मतलब तो ये वाला पार्टीशन हो गया, ए डैश ए के अलावा जो भी बच गया है, ए के अलावा जो भी बच गया है, देखो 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 देखो। अब आप बताओ इन दोनों का यूनियन, एक तो ए का और इस बचे हुए का यूनियन क्या है, यूनिवर्सल सेट ही तो है भाई, समझ गए। तो यहाँ पे ए यूनियन ए डैश कितना निकल के आया है, ये निकल के आ गया है आपके पास।
यूनिवर्सल सेट। आगे देखते हैं, एक और इसका सेकंड देख लेते हैं। नल सेट का कॉम्प्लीमेंट और इंटरसेक्शन ए। ओके, अब देखना मेरी बात ध्यान से सुनना। नल सेट का कॉम्प्लीमेंट मतलब अगर कुछ भी नहीं है तो नल सेट होता है। कुछ भी नहीं के अलावा क्या है? कुछ भी नहीं के अलावा सब कुछ है। कुछ भी नहीं के अलावा क्या है? सब कुछ है। और इसका इंटरसेक्शन किसके साथ? ए के साथ। यू का मतलब सब कुछ और ए का मतलब केवल एक ही चीज है। अब केवल एक ही चीज है यूनिवर्सल सेट के साथ निकालोगे तो क्या निकलेगा? अरे भाई ए ही तो निकलेगा। समझ गए क्या कहना चाह रहा हूं मैं? यू का मतलब सब कुछ और ए का मतलब केवल ए, केवल ए, केवल ए, केवल ए, केवल ए। अब ए केवल और पूरे यू के साथ आपको कॉमन चीज निकालनी है तो क्या निकलेगा? ए ही तो निकलेगा भाई। समझ गए यहाँ पे? ये हो गया आपका सेकंड। आगे देखें, थर्ड देखेंगे आप, ए इंटरसेक्शन ए का कॉम्प्लीमेंट। ओके, वापस से वही चीज आ गई घूम फिर के। ए है, ठीक है। ए का कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या है? आप इसको ऐसे समझिए, ए बी और ये यू। ए का मतलब तो पता है आपको, ये रहा ए, ये रहा आपका ए, है ना। पेन चेंज कर लेते हैं कलर इसका। ए का कॉम्प्लीमेंट मतलब ए के अलावा, ए के अलावा, ए के अलावा, थोड़ा देखना, ध्यान देना इस चीज पे। ए के अलावा जो दिख रहा है आपको। अब आप मुझे बताओ, इस वाली चीज में ये जो बाउंड्री अंदर पैक है और बाहर वाली चीज में क्या कॉमन है? क्या कॉमन है भाई? कुछ कॉमन नहीं है इसमें, ये नल सेट होगा, खत्म हो गया, ये कुछ नहीं होगा इसमें कॉमन, समझ रहे हो? फोर देखना आप, फोर्थ यूनिवर्सल सेट का, यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन ए, फिर वही बात, इससे भी समझ सकते हो, बिना उसके भी आ जाएगा वैसे। यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट का मतलब है यूनिवर्सल मतलब सब कुछ और कुछ नहीं मतलब नल सेट। अरे भाई कुछ नहीं मतलब क्या हुआ? नल सेट ही तो हुआ। अब आप मुझे बताओ कि नल सेट का ए के साथ, सेट ए के साथ क्या कॉमन है? कुछ कॉमन नहीं है भाई। इस सेट ए के अंदर भी नल सेट होता है और यहां भी नल सेट है। नल सेट और नल सेट के अंदर, दोनों के अंदर क्या इंटरसेक्शन होगा? नल सेट ही तो होगा। तो बताओ समझ में आया नहीं आया? आया समझ में? एकदम सही है ना मामला। ये नल सेट है और ए का भी एक सबसेट होता है, नल सेट आपने पढ़ा होगा, और इन दोनों के बीच में क्या कॉमन है? कुछ भी कॉमन नहीं है, इनमें नल सेट ही कॉमन निकल सकता है। ये हो गया है आपका कंप्लीट क्वेश्चन नंबर सेवन और इसी के साथ हमने कंप्लीट कर ली Exercise 1.5। इसके बाद अब हम आएंगे Exercise 1.6 पर। अगर आपने इससे पीछे की प्लेलिस्ट चेकआउट नहीं करी है तो प्लीज आप पहले उसे देख लीजिए, ताकि आपको लाइन वाइज जो सारे एग्जाम्पल्स हैं, सारी एक्सरसाइजेज हैं, वो अच्छे से क्लियर हो जाए। हमने यहाँ पे छोटे छोटे बेसिक इंट्रो भी बनाए हैं ताकि आपको एक्सरसाइज से पहले उसमें क्या दिया गया है, कौन कौन से टर्म्स यूज हो रही है, वो अच्छे से क्लियर आउट हो जाए। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत लगे तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जैसे हम कमेंट रीड करेंगे आपको जवाब दे देंगे उसका, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।